बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके बहुत सारे दोस्त नहीं होते हैं। कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके बहुत दोस्त होते हैं। कुछ दोस्ती पे जान न्यौछावर कर देते हैं, कुछ दोस्ती को बहुत खास इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं, उन्हें लगता है उनका काम ही उनका दोस्त है। अब मेरा ये जो टाइटल है never trust a silent friends because, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा, इसका you know जो हेडिंग है वही अपने आप में काफ़ी कुछ क्लियर कर देता है। साइलेंट पे एक मैंने वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बोला था the more silent you are the more you are, और उसके बड़े सारे फायदे बोले थे। बट आपका दोस्त साइलेंट हो, वो भी तब जब आप कंटिन्यूअस कन्वर्सेशन में हो, तो कहीं ना कहीं गड़बड़ है। कहते हैं कि हम लोग जब, अ, कभी भी अपने क्लास में, और ज़्यादातर स्टूडेंट, अ, रिलेटेड वीडियो ही मैं बनाता हूँ क्योंकि डेली लाइफ में मैं बच्चों से मिलता हूँ और ज़्यादातर उसमें से NEEtaspirant हैं आज की डेट में। और एस्पिरेंट कोई भी हो, चाहे IIT का हो, NEET का हो, यूपीएससी का हो, लगभग मोर और लेस सेम मैकेनिज्म होता है उनकी प्रिपरेशन में, सेम मैकेनिज्म होता है उनके कंपटीशन में, एग्जाम के टाइम में, और सेम सिचुएशन होता है दोस्ती में, टीचर्स के साथ बिहेवियर, क्लासरूम बिहेवियर। तो अब अक्सर ऐसा होता है कि हमारे दोस्त वही बनते हैं जिनके साथ हमारी एनर्जी सिंक्रोनाइज करती है। कई बार एक क्लास में हम जाते हैं, 40-50 बच्चा होता है, उसमें 2-3 हमारे दोस्त बन जाते हैं। तो बेसिक जो शुरू में जो दोस्ती के लिए अट्रैक्शन होता है वो हमारी you know nature होता है, हमारा नेचर किसी के साथ मैच करता है। कोई जॉली होता है, हमें अच्छा लगता है उसके साथ सुनना, बात करना। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आप आजकल you know, अ, एक सूडो लाइफ है और एक रियल लाइफ है, अगर आप चाहते हो कि आपका दोस्त आपको कंट्रीब्यूट करे, आप उसको कंट्रीब्यूट करें, क्योंकि देखो मदर के सिवा कोई भी रिलेशन दुनिया में you know निस्वार्थ नहीं हो सकता, अनकंडीशनल नहीं हो सकता। तो आपका दोस्त अगर आपको पॉजिटिव कंट्रीब्यूट ना करे, वो साइलेंट हो मोस्ट ऑफ द टाइम, जब आप ट्रैवल में हो साइलेंट हो, जब आप मुसीबत में हो साइलेंट हो, जब आपको ज़रूरत हो साइलेंट हो, तो आप ऐसे दोस्त को तुरंत छोड़ दीजिए। जितना जल्दी आप ये काम करेंगे उतना ज़्यादा आप सुकून में रहेंगे। कभी भी ऐसे लोगों पे आप ट्रस्ट नहीं कर सकते। वो आपसे आपकी सारी इंफॉर्मेशन लेगा, आपके नोट्स लेगा, आपसे क्वेश्चन पूछेगा, जब वो दिक्कत में होगा तो आपका समय बर्बाद करेगा, बोलेगा कि आप मेरे को पढ़ाओ, मेरे को कॉन्सेप्ट बताओ। जब वो खाली टाइम में होगा तो आपका टाइम वेस्ट करेगा, जब वो पढ़ेगा तो आपको बताएगा नहीं, आपको डीमोरलाइज करेगा नेगेटिव बातें कर करके, खुद वो पॉजिटिव रहेगा इंटरनली। वो चाहेगा कि आपको ख़त्म करके एजुकेशनली एक अपना कंपटीशन खत्म करे, सिली थॉट। ऐसे बहुत सारे दोस्त आपको मिलेंगे सोसाइटी में, तो you have to avoid दोस्त फ्रेंड्स। आई होप इतना सफिशिएंट है आपके लिए जानने के लिए। So thank you very much.